हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल कुक विद Manvi में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये है सफ़ेद कपड़ा और इस पे लग गया है दूसरे कपड़े का कलर और मैं करने वाली हूँ इसकी क्लीनिंग। तो सोचा क्यों ना आपके साथ भी शेयर कर लिया जाए। फ्रेंड्स, जो आज मैं तरीका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो बहुत ही इफ़ेक्टिव तरीका है। और जैसे एक कपड़े का कलर दूसरे कपड़े में लग जाता है तो इस तरीके से आप आसानी से बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पर मैंने ले लिया है खाने का सोडा और जितने भी दाग लगे हैं ना कपड़े पे, उसके ऊपर सब जगह हम अच्छे से लगा लेंगे और लगाने के बाद हल्का हल्का रगड़ भी देंगे फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, ध्यान रहे ये काम हमको करना है गीले कपड़े के ऊपर। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं काफ़ी मात्रा में जो है सोडा हाथों पर ले लेकर सभी दागों पर लगा लूँगी फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से। और लगाने के बाद फ्रेंड्स, इसे हमें 10 मिनट के लिए देना है छोड़। और फिर मैं आपके साथ एक और चीज़ शेयर करूँगी जिससे ये जो कपड़े के दाग है ना ईज़िली निकल जाएंगे और आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी फ्रेंड्स। तो ये तो मैं आपको सफ़ेद कपड़े पर दिखा रही हूँ। अगर आपके पास किसी भी कलर के कपड़े हैं और कोई भी दूसरा कलर उसमें लग गया है तो आप इस तरीके को आजमा कर ईज़िली कलर को छुटा सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए, मैं सारे कपड़ों पर इस तरह से जितने भी दाग लगे हैं मतलब कपड़े पर अच्छे से सोडे को लगाने के बाद फिर इसको हमें छोड़ देना है 10 मिनट के लिए। और हल्का हल्का आप देख रहे हैं मैं इसे हाथों से रगड़ती भी जा रही हूँ। और छोड़ने के बाद फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर चाहिए होगी दूसरी चीज़। तो ये देखिए फ्रेंड्स, 10 मिनट हो चुके हैं और इसके बाद यहाँ पर ये मैंने ले लिया है जो नेल पेंट रिमूवर आता है ना, वो आप कैसा भी आपके पास या लिक्विड में हो या फिर इस तरह का, आप उसे यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी जो एक लेयर है उसे ले लिया है और इस तरह से हम इसे टाइट टाइट पूरे कपड़े पर रगड़ देंगे फ्रेंड्स। तो इससे जितना भी दाग है ना वो अपने आप रिमूव हो जाएगा फ्रेंड्स। ये काफ़ी कारगर होता है किसी भी कलर को रिमूव करने में। तो ये देखिए, मैं पूरे कपड़े पर अच्छे से रगड़ दूंगी और रगड़ने के बाद फिर इसे हाथों से भी हमें रगड़ना है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, ये जो कपड़ा है ये धोती थी पंडित जी की। आ, हुआ क्या कि घर के सामने कई दिनों से भागवत की कथा चल रही थी, तो वहाँ के जो पंडित जी आए हुए हैं मथुरा से, उनके कपड़े मैं क्लीन कर रही हूँ। तो हुआ क्या, जो कपड़े देने वाली है वो एक रंगीन कपड़े में बांधकर सारे कपड़े दे गई, लेकिन उसने ध्यान नहीं किया इस बात का।
और जो रंगीन कपड़ा था वो गीला था और उसका कलर जो है पूरे कपड़ों में लग गया इस तरह से और पूरे कपड़े हो गए ख़राब। तो फ्रेंड्स देखते ही मुझे तो काफ़ी टेंशन हो गई क्योंकि पंडित जी के कपड़े काफ़ी महंगे भी थे और ये सारे कपड़े ही दाग से ख़राब हो गए थे। तो फ्रेंड्स और कपड़े तो मैंने साफ़ कर दिए, लेकिन इस कपड़े को मैं आपके साथ सोचा क्यों ना आपके साथ शेयर कर लिया जाए, क्योंकि बहुत ही काम की ट्रिक है फ्रेंड्स। तो आप भी ज़रूर आजमा कर देखें, क्योंकि घर में लेडीज़ के साथ तो ये प्रॉब्लम हो ही होती ही रहती है। आ, कपड़े चाहे हम कितनी भी सावधानी से धो लें, लेकिन कभी-कभी दाग लग ही जाता है फ्रेंड्स। तो अगर आपके साथ भी कभी ऐसा हो जाता है तो आप भी इस तरीके को आजमा कर ईजिली kapde se daag remove कर सकते हैं। और फ्रेंड्स ये चीज़ तो घर की चीज़ है जो घर में ही हमारे पास अवेलेबल होती है, तो हमें बाहर से कोई खर्चा भी नहीं करना होगा, हमारा कपड़ा जो है बिल्कुल आसानी से साफ़ हो जाएगा। तो इस तरह से मैं आपको बिना स्किप किए वीडियो दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, ना ही इस वीडियो में कोई झूठ है ना ही फ्रॉड है। तो आप <clears throat> देख सकते हैं मैं पूरे कपड़े को रगड़ती जा रही हूँ और इस तरह से धीरे-धीरे कपड़े के जितने भी दाग हैं वो हल्के भी पड़ते जा रहे हैं फ्रेंड्स। और इसके बाद फिर हम इसे धो लेना है पानी में। और पानी में धोने के बाद फ्रेंड्स, पानी में धोने के बाद भी मैं आपको दिखाऊंगी कि कपड़ा, कपड़े के जो दाग है ना वो बहुत ही एकदम हल्के पड़ जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको दिखाती हूँ कपड़े को मैंने यहाँ पर पानी में धो लिया है फ्रेंड्स। ये देखिए कपड़े में धोने के बाद आप देख सकते हैं जो गहरे दाग थे वो बिल्कुल नाम मात्र के रह गए हैं फ्रेंड्स। और जैसे ही हम इसे सुखाएंगे, सुखाने के बाद ये दाग बिल्कुल भी दिखाई नहीं देंगे, बहुत ही थोड़े-थोड़े से दाग आपको दिख रहे होंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, अभी मैंने इसे धूप में नहीं सुखाया है, केवल वॉशिंग मशीन में सुखाने के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। फ्रेंड्स तरीका अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Okay friends, bye bye and take care.